डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA six semester के प्राचीन इतिहास के MCQ टाइप के most important question and answer के बारे में। तो फिर से ध्यान से सुन लीजिए, जो भी स्टूडेंट की परीक्षा MCQ बेस पे होने वाली है, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहां पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, यानी कि MCQ टाइप के, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है। और साथ साथ में जिनका सब्जेक्ट माइनर, मान लीजिए कुछ यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं, तो उनको एक माइनर का भी पेपर देना होता है, ठीक है। तो अगर आपका माइनर सब्जेक्ट है कोई तो आपके लिए भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि माइनर पेपर जो होता है वो ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। नहीं है तो कोई बात नहीं है, लेकिन जो मेजर वाले हैं जिनकी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ कॉलेज में इस बेस पे होने वाली, यानी कि एक क्वेश्चन चार ऑप्शन होंगे, यानी कि MCQ टाइप के, उनके लिए बहुत बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले जान लीजिए, सब्जेक्ट आपका प्राचीन इतिहास है, सेमेस्टर आपका सिक्स है और हिस्ट्री प्रथम प्रश्न पत्र है, यानी कि फर्स्ट पेपर है। और जो प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है वो प्राचीन भारत में कला और वास्तुकला है, ठीक है। तो चलिए पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी। ध्यान सुनेंगे, सिंधु घाटी की सभ्यता इन ऑप्शनों में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी। तो सही उत्तर आपको मालूम है तो बेशक कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ग्रीक की सभ्यता। किस चीज़ की? ग्रीक की सभ्यता। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो यानी कि कहाँ तक इसका जो क्षेत्रफल था, एक तरीके से बोल सकते हैं बहुत विस्तृत का मतलब हो गया बहुत बड़ा एरिया, ठीक है। तो ये जो एरिया है कितनी दूर तक और कितना क्षेत्र तक फैला हुआ था ये आपको बताना है, ठीक है। तो सिंधु घाटी की जो सभ्यता है, ये जो मतलब कि फैली हुई है पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान में, ठीक है। ध्यान रखेंगे यहाँ तक ये फैली है, तो इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा डी नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो सिंधु सभ्यता मतलब कि सिंधु घाटी की सभ्यता में जो घोड़े हैं इनकी जो अवशेष हैं वो मिले हैं, ध्यान रखेंगे सुरकोटदा में। कहाँ पर? सुरकोटदा में। बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी अवथल काली बंगन किस प्रदेश में है? तो सिंधु घाटी अवथल काली बंगन जो है वो राजस्थान में है, इस बात को ध्यान रखेंगे, हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था? तो वहाँ की जो सिक्के थे, रुपये थे, उस मतलब उसको बनाने के लिए जो प्रयोग किया जाता था मुख्य रूप से वो किया जाता था सेलखड़ी, ठीक है। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो हड़प्पा सभ्यता ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट और कॉमन क्वेश्चन, ये कांस्य युग की थी, ठीक है। ध्यान रखेंगे किसकी है? कांस्य युग की। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय यानी कि बिजनेस जो था वो क्या था, ये आपको बताना है। तो मुख्य जो व्यवसाय था उनका व्यापार करना, बिजनेस करना, यही उनका मेन व्यवसाय था। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, हड़प्पा सभ्यता के निवासी कौन थे इन ऑप्शनों में से? तो हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो थे शहरी, यानी कि एक तरीके से हड़प्पा सभ्यता ठीक है, जहाँ पर थी वहाँ पर मतलब कि शहरे वाला मतलब शहर वाला माहौल था, ठीक है, शहर जैसी सुविधाएँ थी। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? यानी कि सिंधु सभ्यता में जब घर बनाए जाते थे, ठीक है, तो लोगों के जो घर बनते थे वो बनते थे ईंट से। सही जवाब ये हो जाएगा। अगला है कि हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? मतलब कि हड़प्पावासी कौन सी चीज़ उत्पादन के मामले में सबसे पहले थे, मतलब सबसे ज़्यादा उत्पादन करते थे, सर्वप्रथम थे। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कपास। कपास बहुत ज़्यादा उत्पादन करते थे, इसलिए सही उत्तर सी होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? यानी कि हड़प्पा सभ्यता की जो खोज है वो कौन से विद्वान ने की है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे। इसकी जो खोज है दयाराम साहनी ने की है, ठीक है, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता का पतन नगर यानी कि बंदरगाह कौन सा था? ठीक है, तो सिंधु सभ्यता का बंदरगाह जो था वो था लोथल रोपड़, बी नंबर सही जवाब होगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे, यह खोज कहाँ पर हुई? हालांकि क्वेश्चन बहुत ही कम आता, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। इसका जो फिलहाल सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, डी लोथल। ओके, अगला प्रश्न है कि हड़प्पाकालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? तो हड़प्पाकालीन जो समाज है वो राजा भी थे, पुरोहित भी लोग थे, सैनिक भी थे और शूद्र भी थे, इसी में डिवाइड था, यानी कि राजा, पुरोहित, सैनिक और राष्ट्र, ठीक है, सैनिक और शूद्र इन्हीं में विभाजित था, ठीक है, विभक्त था। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त जो नाम है, ध्यान रखेंगे, वो है हड़प्पा सभ्यता। ठीक है, सही जवाब ये होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा, ठीक है, या फिर कौन से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोग का सही चित्रण कर, करते हैं फिर करता है? तो सही जवाब आपको बताना है, ठीक है, बता दीजिएगा कौन सा होगा, आप लोग को मालूम है तो, ठीक है। तो सही जवाब इस प्रश्न का हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, वे देवी, वो देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा केवल दो नंबर। ठीक है, अगला कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष थी? बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। तो हड़प्पा सभ्यता की जो खोज है वो 1921 में हुई थी, सही जवाब डी नंबर। अगला है क्वेश्चन कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी जो कथन है वो सही है? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति बताइए। तो हड़प्पा के लोगों की जो सामाजिक पद्धति थी ठीक है, ध्यान रखना है, वो थी उचित समतावादी। यहाँ पर उचित समतावादी भरा जाएगा, ठीक है, यानी कि हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति उचित समतावादी थी। ओके, अगला प्रश्न है कि सिंधु का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को, ठीक, पुरास्थल को कहा गया है? तो सिंधु का, ठीक है, नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के पुरास्थल जो कहा गया है वो कहा गया है मोहनजोदड़ो को। बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो हड़प्पा सभ्यता जो था उसका जो क्षेत्र था, एरिया था, वो किस आकार का था ये आपको बताना है, ठीक है। तो उसका जो आकार था त्रिभुजाकार आकार था, ठीक है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का जो संपूर्ण क्षेत्र था वो त्रिभुज के आकार का बना हुआ था, ठीक है। ये तो एक स्थान पे दिखेगा नहीं, ये तो मान लीजिए कि अगर आप ड्रोन के माध्यम से देखेंगे या फिर ऐसी दूसरे किसी माध्यम से देखेंगे ताकि ऊपर जाके फोटो कैप्चर कर सके तो भी देख पाएंगे कि हाँ त्रिभुजाकार है या नहीं है, ठीक है। तो इसलिए सही उत्तर इसका सी नंबर हो जाएगा, त्रिभुजा आकार ही है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं, इसलिए इसको इग्नोर कर देंगे। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य मतलब कि जो साक्ष्य है वो कहाँ से मिला है? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा कालीबंगा से मिला है, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कालीबंगा से मिला है। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे ये जो स्थित है वो सिंध में है। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता के वृहत स्नानागार पाया जाता है। सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार पाया जाता है मोहनजोदड़ो में, हड़प्पा में, कालीबंगा में, लोथल में। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर मोहनजोदड़ो, ठीक है, मोहनजोदड़ो में पाया जाता है। अगला है कि सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य जो है वो चिंत्रा, ठीक है, चित्रांकन मिलता है? तो वो मिलता है आद्य शिव जी का, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात का था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लोथल, ठीक है, लोथल जो था वो गुजरात का था, डी नंबर सही जवाब। अगला प्रश्न है कि मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम, तो मोहनजोदड़ो का जो स्थानीय नाम था वो था मृतकों का टीला, ठीक है, ध्यान रखेंगे मृतकों का टीला, जहाँ पर जो मतलब कि जिनका देहांत हो जाता था वहाँ पर, ठीक है, उनको दफनाया जाता था, एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम, तो हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे प्रचलित नाम है वो है सिंधु घाटी की सभ्यता।
सी नंबर सही जवाब होगा, याद रखें, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बैल का हुआ है। बैल का आपको फोटो दिखेगा, यानी कि उसकी फोटो एक तरीके से बोल सकते हैं कि मुहर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता जानी जाती है, तो सिंधु सभ्यता किस वजह से जानी जाती है? इन ऑप्शनों में से कौन सा सही जवाब होगा? तो जो सिंधु सभ्यता है वो अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है कि भैया ये सिंधु सभ्यता है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो सिंधु सभ्यता का जो स्थान है इन ऑप्शनों में से वो लोथल है, जो कि सिंधु सभ्यता मतलब कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो वो लोथल है जो कि स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन था? इन ऑप्शनों में से बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, आपको जानना भी चाहिए, तो याद रखेंगे हड़प्पा। ये कॉमन क्वेश्चन आपके अगर किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयार कर रहे हैं तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगला है कि भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं, मतलब कि जहाँ पे कुछ चांदी के मिला है उसके कुछ प्रमाण एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। वो कहाँ से मिले ये आपको बताना है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, ए हड़प्पा संस्कृत में, ठीक है, संस्कृत में। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य यानी कि गलत है? तो वो है लोग लोहे से परिचित थे, ठीक है, ये कथन जो है वो असत्य है। अगला है कि मांडा किस नदी के किनारे स्थित था? तो मांडा जो है वो चेनाब नदी के किनारे स्थित था, सही जवाब ये हो जाएगा। अगला है कि हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे स्थित था? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सतलज, ठीक है, सतलज नदी के किनारे था, स्थित था। अगला है कि हड़प्पा सभ्यता में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है कहाँ पर? धौलावीरा में, लोथल में, कालीबंगन में, आलमगीरपुर में, कहाँ पर मिलता है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, धौलावीरा में ये इसका पता चलता है। अगला कि हड़प्पा के मिट्टी के बर्तन पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग किया जाता था या फिर हुआ था? तो हड़प्पा की जो मिट्टी के बर्तन थे उसमें जो रंग का यूज किया जाता था यानी कलर का जो यूज किया जाता था उस कलर का नाम बताना है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लाल कलर का, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किसके युग में पड़ता है? ऐतिहासिक काल में, प्रागैतिहासिक काल में, कौन से काल में पड़ता है आपको बताना। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, डी, आद्य ऐतिहासिक काल में पड़ता है, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि सिंधु सभ्यता घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? तो जो कुओं के अवशेष मिले हैं, कुछ उसमें से सुराख लगे हैं, ठीक है, वो हड़प्पा में मिले हैं, फिर लोथल में मिले हैं, कालीबंगा में मिले, फिर मोहनजोदड़ो में। तो फिलहाल जो मिले हैं वो मिले हैं मोहनजोदड़ो में, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर, याद रखेंगे। अगला कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वे कौन है? ठीक है, तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, दयाराम साहनी और रखालदास बनर्जी। ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है कि रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वो कौन सा प्रदेश है? ठीक है, तो उस प्रदेश का नाम है सौराष्ट्र में है। ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा रंगपुर जहां हड़प्पा के सभ्यता की समकालीन सभ्यता है वो ठीक है, सौराष्ट्र में है, ना कि उत्तर प्रदेश में, ना तो राजस्थान में, ना पंजाब में है। ठीक है, अगला है कि हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे कौन से विद्वान थे? तो इसके जो प्रभारी थे, ध्यान रखेंगे, वो थे सर जॉन मार्शल। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस पशु की आकृति जो मोहर पर मिलती है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के साथ व्यापारिक संबंध थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, बैल। अगला है कि सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे किस चीज़ में? तो सिंधु साबी सिंधु घाटी के लोग जो विश्वास करते थे वो करते थे, ठीक है, मृत शक्ति में। ठीक है, मृत शक्ति में बहुत विश्वास करते थे। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से आ, कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कोट, ठीक है, कोटदी जी, ये जो है वो सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था, बाकी सभी थे। अगला एक निम्नलिखित में से कौन सा मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? तो मो मोहनजोदड़ो की जो सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है, ध्यान रखेंगे, वो मानी जाती है विशाल अफनानागर। ठीक है, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पाकालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? तो ध्यान रखेंगे, वो अपनाई थी ग्रीड पद्धति से उन्होंने ये मतलब कि ग्रीक जो सॉरी हाँ ग्रीड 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 पद्धति में उन्होंने ये पूरा प्लान किया था। ठीक है, यानी कि हड़प्पाकालीन लोगों ने नगरों में घरों के शिलान्यास के लिए जो पद्धति अपनाई थी वो ग्रीड पद्धति थी। ठीक है, उसी में अपने घरों का ठीक है, नगरों में घरों के विन्यास के लिए इस पद्धति का अपनाया था, ग्रीड। ठीक है, ग्रीड पद्धति का विन्यास। ओके, शिलान्यास बाई मिस्टेकिंग बोल दिया, ठीक है, विन्यास है, ओके। तो इसी प्रकार आपकी परीक्षा में कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिफ्टी क्वेश्चन मैंने आपको बताया, मैं गारंटी नहीं लूँगा कि भैया सारे के सारे क्वेश्चन आएंगे। चार से पाँच क्वेश्चन आपको उम्मीद है कि देखने को इस वीडियो से मिलेंगे, लेकिन आपकी धीरे धीरे तैयारी होती रहेगी तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में। बाकी आप लोगों के लिए हम सपोर्टिव हैं ही, बाकी जितना हो सकेगा हम आप लोगों को करते रहेंगे। अगर इस वीडियो में कोई बोलने में, कोई अगर कहने में कोई त्रुटि हुई तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो। जय हिंद।